Hello friends, welcome to love terrace gardening. आज हम करने वाले हैं एक और बहुत ही इम्पोर्टेंट काम, वो क्या है चलिए देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये है मेरा Kaner का प्लांट और आप इसमें देख सकते हैं कि इसके अंदर रूट बाउंड हो चुका है। अब इसको मुझे फिक्स करना पड़ेगा, नहीं तो इस साल मैं फ्लावरिंग के मज़े नहीं ले पाऊँगी। अब इसको फिक्स करने के दो ही तरीके हैं, या तो मैं रूट प्रूनिंग करूँ, नहीं तो इससे बड़ा पॉट दूँ। अब इससे बड़ा पॉट देना तो हर बार पॉसिबल नहीं है कि हर साल मैं इसे बड़ा पॉट दूँ, क्योंकि टेरेस पर है, वेट भी ज़्यादा पड़ता है और इतने बड़े पॉट्स को संभालना भी थोड़ा मुश्किल हो जाता है। इतने सारे पॉट्स के साथ साथ एक और पॉट बड़ा वाला संभालना और मुश्किल हो जाएगा। तो हम क्या करने वाले हैं फ्रेंड्स कि मैं इसको सबसे पहले तो निकालूंगी पूरे प्लांट को इस पॉट से बाहर, लेकिन निकल नहीं रहा क्योंकि ये पूरा एक साल का होने वाला है। लास्ट ईयर मैंने इसको कटिंग से लगाया था बारिश के टाइम पे, और अभी ये इतना ज़्यादा इसके अंदर फैल गया है शायद कि अभी निकल ही नहीं रहा। तो इसको करने के लिए क्या करूँगी मैं, इसके अंदर पानी डाल के रख दूँगी ताकि ये थोड़ा सॉफ्ट हो जाए और निकलने में इजी हो। तब तक हम क्या करेंगे, ये है मेरा hibiscus का प्लांट और तब तक हम इसको रिपोर्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हैं इसका जो पॉट है वो टूट गया है, तो हम इसको भी रिपोर्ट कर लेते हैं ताकि जो हम इसके अंदर न्यूट्रिशन डालें वो निकल ना जाए और वो पूरा का पूरा हमारे प्लांट्स को ही मिल सके। अगर आपको याद होगा, ये वही hibiscus का प्लांट है जिसकी हमने कटिंग कर दी थी जनवरी के टाइम पे, और आप देख सकते हैं इसमें अभी भी पत्ते आने शुरू हो चुके हैं। अब जल्द ही इसके अंदर फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। अच्छा होगा हम फटाफट इसको रिपोर्ट कर दें, क्योंकि इसको स्टेबल होने में भी हमारे को थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। जितना लेट हम करेंगे उतना ही हमारे को और प्रॉब्लम होगी फ्लावरिंग लेने में। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आज करने वाली हूँ इसकी रूट प्रूनिंग, वो भी फर्स्ट टाइम, क्योंकि मैंने देखा है चैनल्स में रूट प्रूनिंग करते हुए उसका रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे होते हैं, बट हाँ थोड़ा रिस्क भी होता है। तो मैं भी फर्स्ट टाइम कर रही हूँ, इसलिए थोड़ा डर भी लग रहा है मुझे करने में, बट ये करना भी बहुत ज़रूरी है। हर साल बार बार न्यू पॉट देना पॉसिबल नहीं है, इसलिए आज हम रूट प्रूनिंग करेंगे और देखते हैं अगर हम सक्सेसफुल हो जाते हैं तो सच्ची में आगे जाके हमको ये चीज़ बहुत बेनिफिट देगी। कभी ना कभी तो शुरुआत करनी ही है, तो क्यों ना आज से ही की जाए। तो चलिए अब हम करते हैं इसकी प्रूनिंग। ये देखिए फ्रेंड्स, ये करते करते इसके अंदर एक बोरी निकल आई है, I don't know कैसे। चलिए इसको निकालते हैं। देखिए कितनी ज़्यादा इसकी प्रूनिंग हो चुकी है। एक तरह से ये मेरा प्लांट पूरा का पूरा हिल चुका है। जितना मैं सोच रही थी कि मैं इसको सेव करके चलूँ, उतनी ही ज़्यादा प्रॉब्लम आए जा रही है। और आप देख सकते हैं, मैं सोची थी हल्की फुल्की प्रूनिंग करूँगी क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ, और उतनी ही ज़्यादा प्रूनिंग मुझे इसमें करनी पड़ रही है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ये लगभग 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 पूरा ही निकल गया है। अब मैं क्या करूँगी फ्रेंड्स, ये जो मिट्टी है इसी के अंदर जो आप देख रहे हैं ये खाद है, थोड़ी गीली हो गई है बट ठीक है, हम इसको इसके साथ मिक्स कर लेंगे ताकि इसके अंदर जो है न्यूट्रिशन से कमी ना हो और ये आगे फ्लावरिंग में हमारे को हेल्प कर सके। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसकी जो रूट्स हैं इसको मैं निकाल नहीं रही हूँ क्योंकि ये जो रूट्स है ये ड्रेनिंग के लिए बहुत अच्छी रहेंगी और धीरे धीरे डिकम्पोज भी होती रहेगी, ऐसी कोई प्रॉब्लम की बात है नहीं। तो मैं क्या करूँगी, इसी के अंदर खाद डालकर इसको वापस से पॉट में डाल दूँगी और हम इसको रख देंगे अब पूरी छाए वाली जगह में जब तक कि मुझे इसके अंदर ग्रोथ नज़र नहीं आएगी। और जब ग्रोथ मुझे नज़र आने लगेगी तो मैं धीरे धीरे इसको थोड़ी थोड़ी धूप में रखना शुरू करूँगी और तब तक के लिए मैं इसको प्रॉपर शेड एरिया में रखूँगी क्योंकि मैं अपने प्लांट्स के साथ बिल्कुल रिस्क नहीं लेना चाहती।
I just hope कि ये प्लांट मेरा लग जाए और बिल्कुल किसी भी ट्रॉमा में ना आए, ना ही किसी शॉक में जाए।
रूट प्रूनिंग का रिस्क तो हमने ले लिया, अब बारी है उसके फल की, उसके लिए हमको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। अब है हमारे Kaner plant की बारी। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा मुश्किल से निकला है, इसको कितना गीला करना पड़ा है मैं बता नहीं सकती। अब आप देख सकते हैं इसकी रूट्स जो है कितनी ज़्यादा हो रही है। अब हम इसकी रूट प्रूनिंग करेंगे। ये देखिए मैं कैसे कट कर रही हूँ। उसको तो इतना कट नहीं कर पाए थे क्योंकि वो तो वैसे ही निकल आया था, बट इसको प्रॉपर कट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं इसके नीचे जो रूट है वो कैसी हो रही है। अब हम इसको पूरा का पूरा निकाल देंगे, लेकिन फ्रेंड्स सच्ची कह रही हूँ निकालना बहुत मुश्किल है। सर पूरा घूम गया था इसको पॉट से निकालने निकालने में ही, इतना इसने परेशान किया है ना कि मैं बता नहीं सकती। और इसको निकालते निकालते हम कुछ चीज़ें तो सीख ही रहे हैं। मैं दोनों पॉट्स को ही आज कर रही हूँ। आपने देखा है कि मैंने hibiscus का भी किया है और अब Kaner का कर रही हूँ।
जोश जोश में हमने रूट प्रूनिंग तो कर दी है, लेकिन सच्ची कहूँ तो रूट प्रूनिंग के बाद थोड़ा डर भी लग रहा है कि बस ये लग जाए, कहीं मेरा बना बनाया प्लांट ख़राब ना हो जाए।
और इसको मैंने 24 घंटे पूरा पानी में रखा है अच्छे से, मतलब वो पानी को मैंने सूखने नहीं दिया, इतना पानी मैंने डाला तब जाके ये रूट बाहर निकली हैं।
इसे निकालना इतना भी इजी मत समझिएगा, सच्ची कह रही हूँ, मुझे इसको निकालने के लिए हेल्प तक लेनी पड़ी है, इतना सर चकरा दिया है इसने।
के लिए, क्योंकि ये अकेले निकालनी बहुत ज़्यादा मुश्किल थी। और अब हम इसकी रूट प्रूनिंग कर रहे हैं अच्छे से, आप देख सकते हैं। और जो भी अपडेट होगा ना फ्रेंड्स, मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी कि प्लांट बचा भी है कि नहीं, क्योंकि आप सबको पता है कि मैं फ़र्स्ट टाइम कर रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे, इस मिट्टी को भी हम वही करेंगे जो हमने उसके साथ किया है। हम इसके अंदर थोड़ी खाद डाल देंगे
अब बात कर लेते हैं खाद में मैंने डाला क्या है। फ्रेंड्स, खाद में मैंने डाला है जो हमारे घर के वेजिटेबल्स होते हैं उसको डिकम्पोज करके जो पोर्शन सूख गया था उसी को ही मैंने इस मिट्टी में ऐड किया है। और साथ ही साथ जो थोड़ी सॉइल पड़ी थी मेरे पास वो भी मैंने ऐड कर ली है।
काफ़ी ज़्यादा मिट्टी जो है वो गीली हुई थी, क्योंकि जैसे आप, मैंने आपको बताया कि इसको पॉट से निकालने के लिए मुझे बहुत सारा पानी डालना पड़ा है इसके अंदर। और अब ये fertilizer भी डाल दिया है हमने ताकि इसकी ग्रोथ आगे जाके अच्छी होती रहे। और इसको मैंने अच्छे से मिक्स भी कर लिया है। अब हम इसको वापस से भरना स्टार्ट करते हैं और इसको भी मैं प्रॉपर शेड एरिया में ही रख दूँगी जब तक कि इसके अंदर मुझे ग्रोथ नज़र नहीं आएगी।
सबसे पहले आप पॉट लीजिए, उसके अंदर अच्छे से ड्रेनेज होल बनाइए। एक तो नहीं, जितने ज़्यादा बनाएंगे उतना अच्छा है, क्योंकि जब बारिश का टाइम होगा ये ड्रेनेज होल की वजह से ही आपका प्लांट बचेगा। उसके बाद आप क्या कीजिए, उन होल्स के ऊपर आप किसी चीज़।